पंजाब में एक उतूबर से दान की क्रीच शुरी होने जा रही है वहीं आज हमने खुश्यारपूर के दसुआ दाना मंडिक में परशाशन द्वारा किये गए प्रबंदों का जैजा लिया यहां मंडी बोर्ड के प्रबंदों की पोल कुलती नजर आई एक अक्तूबर से पंजाब में धान की क्रीच शुरू होने जा रही है और किसानों और मजदूरों के लिए मंडी बोर्ड द्वारा पीने के पानी और शुचाले के कितने पुपता प्रबंद है इस पर आज हमने मंडी बोर्ड द्वार की पोल खोलती तस्वीरों को अपने कैमरे में कैद कर लिया देखिए ये हाल मंडी बोर्ड द्वा के प्रबंदों का यहां पीने के पानी के साथ किसानों और मजदूरों के लिए शुचाले की मंडी बोर्ड द्वारा की गई विवस्ता की दसुआ में किसानों और मजदूरों ने बताया कि उनके लिए पीने के पानी और ना ही उनके लिए शोचाले की अच्छी ववस्ता मंडी में है क्योंकि पूरी मंडी में तीन शोचाले हैं जो बंद पड़े हैं वा उनकी हालतों की बात करें तो अगर कोई व्यक्ति उनका प्रयोग करे तो शोचाले में बिमार होकर वापीस आए दहती नी कार कोई सुज़ा करे ने के लिए got Devlin के के लिए ना सोचाले हैं में ना बातरों में ना पानी का यहां पर कोई भी सुब्दा है वान दे आस वले मकंबल है जी पूरे बाकि पहली तीक नूँ खरीदों जणियों दो ने जंसियां दी वंडों निये अजे तक ए जंसी वाला कोई आया नी जंसी वाला कोई ना मारक फैड चार जंसियां दे खरीदों मारक फैड पानसाप एग्रो ए तेने जंसियां दे खरीदों दी उना चो कोई अंग स्प्रेक्टर निया जाया क्योंकि पहली तीक तो खरीद शुरू और यह पहली तो प्रबांद शुरू होने है बाकि जड़ा मारकेट कमेटी दा काम में वह वजिया चल रहा थे बाकि ज सीवरे साथ यह तो मंडी जड़ी मंडी दी हो बांदो ही पही ओदे करके साथ साथ वड़ी प्रावलों में उन्हों है उश्यारपूर से सुनी लखा की रिपोर्ट न्यूज जटी नहीं सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना पुलें सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद